नगर निकाय चुनाव के लिए आज संगम नगरी प्रयागराज में भी मतदान हो रहा है। तमाम लोग घरों से बाहर निकलकर वोट डालने मतदान केंद्रों तक पहुंच रहे हैं। हालांकि जो वोटिंग का परसेंटेज है वो थोड़ा निराशाजनक है, लेकिन उम्मीद ये जताई जा रही है कि इस दोपहर के बाद यानी शाम के वक्त ज़्यादा संख्या में वोटर जो है वो मतदान करने के लिए निकलेंगे। बहरहाल फूलपुर सीट से बीजेपी की सांसद केशरी देवी पटेल ने मतदान किया है। केशरी देवी जी हमारे साथ हैं, हम उनसे बात कर लेते हैं। बताइए किस तरीके से आप लोगों ने मतदान किया है और कितना उत्साह है लोगों के अंदर?
लोगों के अंदर बहुत उत्साह, हमारे अंदर तो बहुत उत्साह था। मैं पूरा परिवार लेकर के हम लोग लाइन में खड़े होकर अपना वोट डाला है और लगे हैं, हम सब लोगों के लोग लगे हैं, कार्यकर्ता लगे हैं कि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा लोग घरों से निकल करके मतदान करें।
लोगों से क्या अपील कर रहे हैं जो लोग अभी घर में बैठे हुए हैं?
भारतीय जनता पार्टी के सुशासन का, कानून व्यवस्था का और विकास के लिए मैं आम जनमानस से अपील करती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मतदान करके भारतीय जनता पार्टी का मेयर बनाएं, पार्षद बनाएं।
अच्छा, क्या लगता है कि कौन से मुद्दे हैं, कौन से फैक्टर हैं जो इस चुनाव में काम कर रहे हैं?
हमें लगता है फैक्टर विकास का है, कानून व्यवस्था का है, ये काम कर रहे हैं, सुशासन का है और विकास दिख रहा है कि क्या हो रहा है। महाकुंभ आने वाला है 2025 में, प्रयागराज की एकदम व्यवस्था ही बदल गई है, इतनी अच्छी व्यवस्था हो गई। अभी आप हमारे यहाँ से और चीज़ें बोल सकती हूँ, वंदे भारत जैसे ट्रेन हमारे यहाँ से अगले माह चलने वाली है, जो सुबह प्रयागराज से दिल्ली पहुँचाएगी और रात में वापस लाएगी। तो हमें लगता है कि हवाई जहाज़, जो प्रधानमंत्री जी की मंशा थी कि हवाई चप्पल पहनकर चलने वाला व्यक्ति भी हवाई जहाज़ से चलेगा। बारह फ्लाइटें चल रही, छः फ्लाइटों के लिए हम लोग और मांग कर
तो विकास के मुद्दे पर आप लोगों ने वोट मांगे।
विकास के मुद्दे पर हमारे घाट बनाए जा रहे हैं गंगा मैया के किनारे, बहुत सारे विकास हो रहे हैं जो हमें लगता है पिछले कभी हुए नहीं हैं।
अच्छा, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल कर्नाटक में कहा था कि जहां भी मतदान करने जाइए तेजी से बटन दबाइए कमल का और बजरंग बली का जयकारा भी लगाइए, तो आप लोगों ने भी लगाया होगा?
बिल्कुल लगाया हम लोगों ने जयकारा।
तो हमारे साथ केशरी देवी जी के सुपुत्र दिनेश सिंह जी भी हैं, उनसे बात कर लेते हैं। बताइए, आप जब वोट डालने गए तो क्या कुछ आपके मन में चल रहा था?
इलाहाबाद का विकास दिख रहा है, वही दिखा, उसी असेसमेंट पे हमने वोट डाला।
मतलब विकास के मुद्दे पर
ये विकास था, कानून व्यवस्था की स्थिति, हम लोग तो यहाँ के निवासी हैं तो हम लोगों को परिवर्तन नजर आ रहा है। छः साल में क्या है से क्या हुआ।
तो लगता है कि प्रयागराज की पहचान बदल गई। पहले प्रयागराज माफियाओं के नाम से पहचाना जाता था, अब विकास के नाम से पहचाना जा रहा है।
निस्संदेह, इसमें कोई दो राय नहीं। और जो इस सरकार में काम हुए हैं पिछले पाँच साल में और एक साल में अभी इधर माननीय मोदी जी के द्वारा, माननीय योगी जी के द्वारा, माननीय केशव जी के द्वारा, तो दिख रहा है सबको, उसी पे सब लोग।
तो बिल्कुल सांसद केशरी देवी पटेल का दावा है कि भारतीय जनता पार्टी इस चुनाव में रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल करेगी, ट्रिपल इंजन की सरकार बनेगी और ट्रिपल इंजन की सरकार में महाकुंभ के लिए बड़े काम होंगे। दिव्य और भव्य कुंभ से भी ज्यादा बेहतर कुंभ का आयोजन किया जाएगा। कैमरामैन अनुराग द्विवेदी के साथ मोहम्मद मोइन, ABP नेटवर्क, प्रयागराज।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।